प्यारे दर्शको आज हम आपके लिए ला रहे हैं भाई साम्विल पॉल दिनकरन के द्वारा दिये गए एक सामर्थी संदेश को इसे सुनकर परमेश्वर के आशीश को प्राप्त करें आज में मेरे प्रियवित्रों परमेश्वर के बारे में आप से बात करना चाहता हूं जो अपने जीवन से हमें पुनर जीवित करता है पहला कदम जो आपको उठाना है वो यह है मेरे मित्रों कि आप रोना बंद करें और आप वापस खड़े हो और विश्वास की एक छलांग लगाए विश्वास की एक छलांग लगाए क्योंकि शैतान आपको हमेशा कहेगा कि तुम रोते रहो वो आपसे कहेगा कि आप काम करना बंद कर दें पढ़ना बंद कर दें यह दो बेकार है और तुम पहले ही आदमों तिर्ण हो आगे तुम बढ़ करके क्या कुछ हासिल कर सकते हो अपना समय पर बाद न करो बस छोड़ो और जो कुछ भी हो सकता है उन सारी चीजों का तुम आनन लो बस रोते रहो रोते रहो बस हमेशा सोते रहो लेकिन मेरे प्रियमित्रो गश्व परमेश्व जो है हमें चुनाव देते हैं आप कौन सी रह में जाना चाहते हैं क्या आप अपने पाप के बारे में बस रोते ही रहना चाहते हैं क्या आप अपनी सफलताओं में ऐसे ही आगे बढ़ना चाहते हैं क्या आप उस रह में बढ़ना चाहते हैं जिसमा आप फिर से खड़े हो और वापस लड़ने को तयार हो जाएं थोड़ी देर के लिए तुम्हा परवेश्व की बात ही नहीं कर रहा हूं आप उसे बस थोड़ी देर के लिए भुला दे मैं बताऊंगा परवेश्व और आपके लिए क्या करने वाले हैं लेकिन जवान होने के नाते हैं हम फिर से खड़े होते और लड़ना शुरू करते हैं क्योंकि यह जो है अंतिम दिन है और हमारे पास समय नहीं है कि हम उसे व्यर्द गमाएं हम अपने चारों और बाइबल की बातों को पूरा होता देखते हैं रहते हैं कि हमारे जीवन में यह सब क्या हो रहा है लेकिन मैं आप से कहना चाहूँगा मेरे प्रेमित्रों आज से हम उस बड़ी तस्वीर की तरफ देखना परारम करें हम इस बड़ी तस्वीर को कैसे देखते हैं केवल परमेश्वर की दृष्टी या नजरों की द्वारा जब हम परमेश्व की नजरों से देखते हैं कि आज संसार में क्या कुछ हो रहा है तो हम जानते हैं कि पुरे विष्व भर में नाना प्रकार के ऐसी घटनाय होंगी, भुकंप होंगे, और बाड आएंगी और इस तरह के दुरगटनाय होती रहेंगी बाइबल कहती है कि समंदर जो है हिलाए जाएगा, पृत्वी हिलाए जाएगी, देश जो है, वे हिलाए जाएगी यह सब कुछ क्यों हो रहा है, क्योंकि प्रभु येश्यूस जल्दी ही आने वाले है और आज ही वही सबसे बड़ी तस्वीर है तो हमें क्या करना है, क्या हम ऐसे ही बस रोते रोते रहें दुर्भागे से हमें अपना रोना बंद करना है, हमें उट खड़ा होना है और वापस खड़े होकर कि अपने युद को प्रारम करना है मैं बताना चाहूंगा कि जब आप अपने लिए इस नेड़े को लेते हैं और मेश्वर आप के लिए लड़ना शुरू करेंगे जब आप पानी पर चलना प्रारम करते हैं, पर मेश्वर आपको अपना हाथ देता है जब आप जानते हैं कि आप उस पानी के ऊपर चल नहीं सकते तो भी आप विश्पास का एक कदम बढ़ाते हैं तो आप देखेंगे कि एक और हाथ है जो आता है और आपको पकड़ करके उस पार लिजाता है आप सोचेंगे कि आज मैं बहुती कठोर शब कामल आ रहा है और दुर्भागिस शायद ये इसलिए है क्योंकि हमारे पास अब ज़्यादा समय नहीं बचा है और आज मैं संदेश को जो ततकाल होने के लिए है आज आपको देना चाहते हूं हमारे पास समय नहीं है और मैं जानता हूं परमेश्वर आपके हिर्दय को समझते हैं वो एक अठोर हिर्दय परमेश्वर नहीं है When you are struggling and when your heart is weak and it's paining so much. When you are not able to study properly. When there is no hope for a job. When there is everyone rejecting you for an alliance, a life partner. When there is no money to do anything. God understands your weaknesses. Ask God. And tell him, give him a word that you will start fighting for him. Just think my friends, why should God help someone who is going to keep on crying, keep on sleeping and not fight? You tell him, Lord, I want to fight for you. I will do anything for it. But, you have to help me. I cannot do it on my own. I cannot wait for people to come and help me. You help me, Lord. So, don't be worried. Today, that is what I want you to pray. I want to fight for you. I want to fight for you. And you will see the Lord coming and fighting your battles. I want to talk to you about the Lord who gives life. I want to talk to you about the Lord who is the light. Parmishwar, who is the light. Who resurrects things dead in our life. Who resurrects things dead in our life. There was a friend in my college. College ke dinoh mein mera ek doost tha. Who was crying one day. Jo ek din roo raha tha. He was crying, sitting alone in the college. And I went to him and asked, what are you doing? Woho college me akela bäitha roo raha tha. Or jab, mein us ke paas gya, mein na puchha kya hua. What happened? Kya hua? Did someone hit you? Kya kisi na tumhye maara? Did someone tell bad things? Kya kisi na tumhye bure shabd kahe ya tumhara apmaan kya? And he slowly lifted up his head and looked at me and he said. Dheere se usna apna sir uthaya aur usna mudhse ye kaha. Sam. Sam. I just lost my seventh girlfriend in college. Main na college mein apni saatmi girlfriend ko hali mein kho diya. I don't even have one girlfriend and you're crying about your seventh breakup. He used to follow her every place she went. When he came into the college, you know, he was such a fruit. And when he came to college, he knew that he was such a fruit. So, he used to get the best marks in our group. And in our June, we were so envious of him and we said, hey, give us a chance. Let us also catch up to you. But one girlfriend after another, after another, after another, his marks also slowly got down. He lost his time, his concentration is focused. Usna apna samay ko khuya, man ke akagrata ko khuya aur pada hai ma angko ko bhi khona shuru kya. And at that moment, not only did he lose her, but he saw what all else he lost in his life. And at that moment, he saw that he was focused to do what he needed to do. Because he trusted in some person. That's why the Bible says, cursed is the man who puts his trust in another man. This is why the Bible says, shrapi tawha jan, jho manushu par bharusa rakta hai. Jeremiah 17.5 When we wait and put our trust that that man will help me, that man will encourage me, that man will give everything he has to me. Or when we put our trust in things, that this will give me pleasure, this will give me joy, I'll wait to see that cricket match, till then I'll not do anything. Many times we wait for the cricket match at the end of the week, and the whole week we'll be talking about that only. The whole week we keep checking the scores, keep checking the interviews, everything. The whole week we keep checking the scores, keep checking the interviews, everything. All the pre-match analysis, everything we'll be doing. And we lose all the other things that we have to do. Don't just trust in the things of the world to give you pleasure. It will only be temporary. But when the match is over, we don't know, now what? Now what will give me pressure to go on and do what I need to do? You see, when we love something so much, and we wait to get happiness from that one thing, after it's over, we don't know what to do. What's our job? What's our mission? That's why when we wait, put too much of our trust for happiness into one thing, like the internet. When that is over, the next day, you won't get any passion to study. You won't get any passion to go and work. Too much love for one thing. Too much trust in one thing of this world. इस संसार के किसी एक चीज़ पर बहुत ही जादा भरोसा रखना वह जो है, यह जिसी जो बात हैं, वे हमारे ध्यान को भटका देती हैं, दूर करती हैं. Many times have fallen into such traps. और कई बार ऐसा हुआ कि मैं भी ऐसे ही परिक्षाव में पड़ा हूँ. People ask me, so what should I do? Can I watch movies? Can I watch all the songs of the secular songs, everything? Can I listen to them? तो लोगों ने मुझसे पूछा है कि मैं क्या करूँ ऐसे स्थिति में, क्या मैं picture देखूँ या जो गाने हैं उनको सुनूँ? इसका जवाब देना इतना आसान नहीं है. आप यह नहीं कह सकते हैं, तुम जो चाहा करो, जो चाहे देखो, सुनू. और उसके बाद फिर आप यह भी नहीं कह सकते हैं, कि आपको उन सब को छुना भी नहीं है. ये तो सब बहुती बुरी चीज़ है क्योंकि वो जो शैतान है वो तो उस थेटर के अंदर मही है तो उस प्रश्ट का जवाब जो है हम कैसे दें एक मनश्य होने के नाते मैं आपको इसका जवाब नहीं दे पाऊंगा लेकिन हमारे हृदियों में जो पोटरात्मा रहता है उसके साथ होने वाले अन्भो के द्वारा से हम से जानते हैं चलि मैं आपको एक उदाहरन देता हूँ ऐसा भी सबाया है जब मैं बैट करके यूट्यूब के सामने में एक के बाद एक वीडियो देखता रहा हूँ और तब अचानक ही मेरे अंदर हिरदे मैं एक टीस सी उठेगी कि अब मैं जो है उसे रोक दो Sam, it's too long ओ Sam, बहुत समय हो चुका है और तुम कुछ ऐसा देख रहे हो जो तुम्हारे मन को विक्रित कर रहा है अगर तुम उसे देखते रहोगे तो बस तुम उसके बारे में ही सोचते रहोगे तुम्हें बस वही अच्छा लगेगा और तुम्हारे अंदर पढ़ाई की च्छन होगी काम करने के लिए तुम्हारे अंदर ना कोई मन होगा ना आनन्द होगा इसलिए तुम बस रुक जाओ लेकिन जब पवितरात्मा हमें बार बार चिताता है तो भी उसके बाद भी हम यह कहते हैं कि शायद बस एक या दो वीडियो देखने कुछ फर्क नहीं पड़ेगा लेकिन वो कदा भी नहीं रुकता और उसके बाद मैं अपना सिर पटक करके रोता हूं कहता हैं प्रभू मैं बार बार यह क्यों कर रहा हूं और जो हमने किया उसके लिए हम पश्यताप करते हैं तब प्रभू से हम कहते हैं प्रभू जी मैं इस जाल मैं बार बार क्यों फस रहा हूं वो हमें सीमा बताते हैं जिसे हमें पार नहीं करना है इसलिए आवश्यक है कि प्रति दिन हम उसे अपने अंदर में बहुतायत के साथ रखे वही है जो हमें पाप के बारे में चिटाता, सिखाता और कायल करता है और धार्मिक्ता की राह दिखाता है not only that He gives us an aching burden for righteousness every moment you'll be saying I have to do the right thing before God why? because I need to see Him smiling concerning me I don't want Him to cry because of me I don't want Him to be pierced because of me oh my master has done so much for me I just want to make Him smile so today I give you a decision in your hand will you stand up and fight with me or will you keep crying I know it's so difficult so difficult to get back on our feet you know that's why we're gathered here together so that we can help each other to pray so that we can cry together to the Lord will you support me in battle today just as I will support you today my friends you might be so afraid that your exams are coming so near I'm going to pray with you right now loving Lord Jesus you have not given us a spirit of fear but a spirit of excellence Lord oh let the spirit of excellence drive us to achieve our best let the spirit to do our best Lord overcome any spirit of fear let us just look upon your face and say Lord let me study my best let us compete to excel in everything Lord please remove the fear of failure please remove the fear of forgetting everything Lord Lord please help them and you place your love in their hearts your joy in their hearts Holy Spirit you are our only solution Holy Spirit rejoice in us let's get filled with the Holy Spirit even before we study Lord let us study with confidence and joy no fear in the exam hall help us rejoice and write our exams let your children not forget anything Lord when they ask you immediately bring it into their mind when they ask you immediately bring it into their mind oh lift them up above all their friends keep them first in their class and first in their career oh give them a seat for all those who are waiting for a college seat Placements Lord bless them abundantly give them great honor Lord let there be no pressure from their path let it not get into their hearts Lord वह उनके हिर्दय के अंदर में ना पैठ जाए प्रभू सिवाए अपने कक्षा में प्रथम आने की चाहत के छोड़ वह अपने मात पिता से प्रेम करें उनके आग्या माने और उने दे कि अपने मात पिता के लिए वह बड़े घर्ब का कारण्ठ है रहे Let there be great joy in the family life also Let everything around them be peaceful for them to succeed Love them Lord And lift them up to be number one In Jesus name Amen God bless you my friends, all the best and we will see great things परमेश्वर आप सबको आशिस दिम्रेवित्रो सर्वत्तम की आप के लिए मेरी कामना है और आप सब बातों में स्रेश्टा रहे